हेलो फ्रेंड्स, आपको हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे गुड़िया के जन्म से लेकर शादी तक का कपड़े बनाना, इसी गुड़िया का। ये गुड़िया का जन्म हो चुका है, कागज़ से लपटी हुई थी। अब गुड़िया का टेप तैयार कर रहे हैं। टेप और पेंट पहन लेगी हमारी गुड़िया। टेप पेंट पहन ली हमारी गुड़िया, ये तैयार है। अब गुड़िया का टेप पेंट हम चेंज कर रहे हैं। इस प्रकार से बड़ी गुड़िया का हम टेप और पेंट बनाते हैं। टेप पेंट बनकर तैयार हो गया है। हमारी गुड़िया तैयार हो चुकी है टेप पेंट पहनकर। अब गुड़िया का बाल काला करेंगे उजला से। तो सबसे पहले फेविकॉल लगा लिए हैं, उस पर से बाल जो बाज़ार में मिलता है उसको लगा दिए हैं, नकली बाल को, और फिर ऊपर से फेविकॉल लगा रहे हैं और किसी चीज़ से इसको दाब दाब रहे हैं। उसी के बाल को काट कर भी दाब दिए हैं और हवा में उसको सुखा लेंगे। फिर उसके बाद कलर करेंगे। कलर कर लिए हैं, पेंट किए हैं फेविकॉल फेविक्रिल से, पेंट से। गुड़िया हमारी छोटी है अभी, इसलिए बाल भी छोटा बना रहे हैं। बाल को मोड़ दिए हैं और दोनों तरफ से क्लिप लगा रहे हैं। क्लिप लग जाएगा, हमारी गुड़िया का बाल तैयार हो गया। अब हम उसके नाप का बेबी फ्रॉक बनाएंगे। उसके लिए हम कमर और लंबाई नाप लिए। अगर कागज़ का नाप थोड़ा बड़ा भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, छोटा नहीं होना चाहिए। बड़ा होगा तो उसको दाब देंगे। पट्टी काट लिए हैं और इस प्रकार से चुन्नट बनाएंगे नीचे में, फ्रॉक के नीचे में सुंदर लगेगा। तैयार हो चुका है फ्रॉक। अब इसको फेविकॉल के सहारे से हम गुड़िया को हम चिपका लिए हैं, आगे और पीछे साइड भी चिपका रहे हैं, जोड़ रहे हैं फ्रॉक को। पट्टी को थोड़ा और पतला कर लिए हैं फीता बनाने के लिए। दोनों तरफ से फीता तैयार कर लिए और फीता को इस प्रकार से हम बांध रहे हैं, तो बंधाएगा और फेविकॉल से दाब देंगे। अब हम गुड़िया को सजाने के लिए हम ये साइड से डिजाइन दे रहे हैं। फ्रॉक में डिजाइन बन रहा है। गला में भी लगा दिए हैं हरे रंग का पट्टी और ये बाँह में भी लगा दिए हैं हम पट्टी। सुंदर लगेगी हमारी गुड़िया।
गुड़िया का फ्रॉक तैयार हो चुका है, गुड़िया हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम टोपी बनाएंगे, उसके लिए हम माथे से बड़ा बोतल को हम डाल दिए हैं, उसी उसको हम चार्ट पेपर पर डाल दिए और समान आकार में गोलाई में काट लिए हैं। रंगीन कागज़ को उस पर से दे दिए हैं और ऊपर से फेविकॉल से चिपका दिए और काट लिए हैं। बोतल पर फिर से रख दिए हैं और मोटा धागा से हम उसको हम दाब कर कागज़ को बांध रहे हैं। फिर खोल लिए बोतल से और ये पट्टी बनाकर हम उसको चिपका दिए। बाँह में भी लगा दिए, टोपी पहना दिए, जूता पहना दिए। हमारी गुड़िया तैयार हो चुकी है। हमारी छोटी सी गुड़िया तैयार हो चुकी है। और ये देख लीजिए हमारी गुड़िया आप सबको प्रणाम कर रही है। अब हमारी गुड़िया बड़ी हो गई, उसका बाल हम काट रहे हैं, बराबर कर रहे हैं। तत्काल के लिए हम क्लचर लगा रहे हैं, क्लचर दाब दिए हैं। अब इसका हम सलवार सूट बनाएंगे। ऊपर का हम समीज बना रहे हैं, नाप ले लिए हैं, नाप से हम समीज तैयार कर रहे हैं और हरे कलर से उसका चूड़ीदार पैजामा तैयार करेंगे। समीज को काट रहे हैं। ये हमारा समीज तैयार हो चुका है। अब हम चूड़ीदार पैजामा काटेंगे। ये पट्टी भी काट लिए हैं समीज के मोहरी समय देने के लिए। पैजामा के लिए हम दो ठो हम इस तरह से लंबाई चौड़ाई में उसके पैर के लंबाई से पट्टी काट लिए हैं और ये कमर के लिए हम काट लिए हैं और मोहरी के लिए भी हम पतला सा कागज़ का काट लिए हैं। हमारा पैजामा के लिए हम फेविकॉल लगा लिए हैं और ये चुन्नट दे रहे हैं। इस प्रकार से चारों तरफ से चुन्नट दे देना है पैजामा के लिए और नीचे में मोहरी दे देना है। दोनों पैजामा हमारा तैयार हो चुका है और इस प्रकार से ऊपर में जो रहता है सलवार में पट्टी भी दे दिए हैं। अब उस समीज को हम साट देंगे दोनों तरफ से। अब बाँह लगाएंगे। बाँह के लिए भी हम एक साट दिए हैं और ये चुन्नट लगा रहे हैं, चुन्नट लगा दिए हैं। अब नीचे से मोहरी हम साट दिए।
तो सुंदर लगेगा हमारा बाँह। ये हमारा गुड़िया का सलवार सूट पहनकर तैयार हो चुकी है। अब दुपट्टा के लिए हम ये कागज़ को मोड़ रहे हैं और ये दुपट्टा हम पहना दिए गुड़िया को। गुड़िया हमारी सलवार सूट पहनकर तैयार हो चुकी है। इसका अब हम बाल इस प्रकार से भी बना सकते हैं, पीछे में रबड़ लगाकर, और देख लीजिए इस प्रकार से बना सकते हैं। और चाहे तो आप रबड़ लगा लेंगे दोनों तरफ़ से और उसमें कागज़ का ही ये मोटा रबड़ बना देंगे। हमारी गुड़िया बनकर तैयार हो चुकी है। देखिए हमारी गुड़िया तैयार हो चुकी है। अब चार्ट पेपर को हम पिछले बार, पिछले वीडियो में हम बताए थे किस प्रकार से कड़ा बनाना है फेविकॉल से, सुई धागा से सिलकर। पीला कपड़ा को हम पट्टी बना रहे हैं, बाँह बना रहे हैं ब्लाउज का। टेप पेन पहले से पहनी हुई थी, ये बाँह बना लिए हम, ब्लाउज बना रहे हैं हम। नीचे में हम चोली के लिए थोड़ा सा मोड़ लिए थे और साट लिए हैं। फेविकॉल के द्वारा कागज़ चिपक जाता है अच्छी तरह से। नीचे भी पट्टी दे दिए हैं चोली के नीचे। पीछे में भी हम इस प्रकार से प्लेन से दे दिए हैं ब्लाउज के लिए और सामान इस प्रकार से हम काट लिए हैं। फिर से हम पट्टी लगा दिए हैं जो देखने में सुंदर लगेगा। अब हमारा साड़ी तैयार हो रहा है। पीला कागज़ को हम फेविकॉल से चिपका लिए हैं लंबा लंबा और उसमें हम ये बाज़ार का जो जो ये गजरा है उसको हम साट दिए हैं नीचे में, किनारा में। अब हम इसका आंचल तैयार कर रहे हैं चारों बगल से गजरा लगाकर आंचल। अब हमारी गुड़िया ये गजरा जो है छोटा सा पतला कर लेना है गजरा को गुड़िया के बाँह में और गला में ब्लाउज में डाल देंगे। ये डिज़ाइन, साड़ी का डिज़ाइन एक जैसा हो जाएगा। गजरा को पतला कर लिए हैं, मोटा रहने से सुंदर नहीं लगेगा, इसलिए हम ये गजरा को कैंची से पतला कर लिए थे। वहाँ भी तैयार हो गया है और गला में भी दे दिए। साड़ी हम पहना रहे हैं फेविकॉल के द्वारा। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और एक लाइक भी कीजिए, कमेंट कीजिए कि अच्छा लग रहा है या समझने में कोई दिक्कत हो रही है तो ज़रूर कमेंट कीजिए, हम आपको बताएंगे।
चुन्नट लगा लिए हैं और स्टेपलर से इसको हम इस प्रकार से दाब दिए। फेविकॉल के द्वारा हम इसको चिपका लिए। ये अब हम वहाँ पर चुन्नट लगा रहे हैं आंचल के लिए। चुन्नट हमारा आंचल के लिए बन चुका है। नीचे लग, ले लिए हैं, सीधा पल्ला दिए हैं, आंचल फैला दिए हैं। अब हम पीछे से इस प्रकार से ठीक करते रहेंगे, जिस प्रकार से हम साड़ी को तैयार करते हैं। स्टेपलर दाब दिए हैं हम, पिन के जगह पर स्टेपलर से हम दाब रहे हैं। इसको हम ठीक कर लेंगे बढ़िया से साड़ी को हम चुन्नट को और ये साड़ी जिस प्रकार से हमारा ठीक होता है उसी प्रकार से हम गुड़िया के साड़ी को भी हमें देखिए पीछे में है और आगे भी है, नीचे भी है और आ, ये वहाँ पर भी हम लगा देंगे पिन, जिस प्रकार से हम साड़ी में लगाते हैं लगा दिए। अब हमारा ये गुड़िया का साड़ी तैयार हो चुका है। अब इसका हम बाल बनाएंगे। इस प्रकार से भी हम जूड़ा बनाकर छोड़ सकते हैं गुड़िया को, सुंदर लगेगा लपेट कर गोल करके। और डिजाइन से भी गुड़िया के बाल को बनाएंगे। ये इस प्रकार से गोल गोल करके क्लिप लगा लेंगे, वहाँ पर क्लिप लगा देंगे और चोटी भी बना देंगे। या तो चोटी बना लिए हैं हम, इसमें रबड़ लगा देंगे और वही गजरा को हम पतला जो किए थे उसको हम बाल में लगा दिए। बाह में भी उसी प्रकार से लगा दिए, टीका भी लगा दिए हैं। और टीका के नीचे हम ये कागज़ को इस प्रकार से मोड़ेंगे और इसको गोलाई से काट कर थोड़ा कटिंग कर देंगे और उसमें फेविकॉल लगा कर उसमें चिपका देंगे। कान में भी इसी प्रकार से थोड़ा सा काट कर पीला लगा कर चिपका देंगे और ये टिकली भी हम पीला को ही हम लगा देंगे। लिपस्टिक लगा रहे हैं हम और काजल भी लगा दिए, नेल पॉलिश लगा दिए। गुड़िया हमारी सजकर तैयार हो चुकी है। देखिए गुड़िया हमारी सज के तैयार हो चुकी है, हल्दी वाला कपड़ा पहन के शादी के लिए हमारी गुड़िया तैयार हो चुकी है। और उस वीडियो में हम शादी वाला जोड़ा बनाए थे, इस प्रकार से गुड़िया को हम दुपट्टा लगा दिए हैं। ये हमारी दोनों गुड़िया तैयार हो चुकी है। धन्यवाद।